नमस्कार साथियों, डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। शायद सबको स्मरण होगा कि जब दुर्दांत गैंगस्टर विकास दुबे पुलिस मुठभेड़ में मारा गया था तो किस तरह कुछ लोग और खासकर नेता यह कहने में जुट गए थे कि उत्तर प्रदेश में ब्राह्मण सुरक्षित नहीं है विराम, उन्हें चुन चुनकर मारा जा रहा है विराम। कई दलों के प्रवक्ता इस बारे में बढ़ चढ़कर बयान देने लगे विराम। सोशल मीडिया पर भी ऐसी बातें पहले से ही हो रही थी, बल्कि बढ़ा चढ़ाकर की जा रही थी विराम। कुल मिलाकर अपराध को भी जातिगत चश्मे से देखने में कोई कोताही नहीं की गई विराम। जैसे ही हाथरस कांड हुआ, ऐसे ही लोग दलित हितैषी बनकर कोहराम मचाने लगे विराम। उनकी ओर से यहाँ तक कहा गया कि दलित स्त्री से दुष्कर्म और किसी अन्य जाति की स्त्री के प्रति ऐसा अपराध अलग अलग बातें हैं विराम। यह कितने दुर्भाग्य की बात है कि दुष्कर्म, लूटपाट, हत्या, तस्करी, ड्रग्स आदि के अपराधियों और पीड़ितों की जाति तलाश कर उसमें भी अपने अपने हितों का हिसाब लगाया जाए और इस क्रम में अपनी जाति के किसी अपराधी को अपराधी न बताकर दूसरों की तरफ अंगुलियां उठाई जाएं विराम। जो लोग अक्सर इस देश में फैले जातिवाद को देखकर आंसू बहाते रहते हैं, वे इन दिनों कभी भी जातिवाद खत्म करने की बातें करते नहीं देखे जा रहे हैं, बल्कि हुआ तो यह है कि जाति के समीकरणों को चुनाव जीतने का अभूतपूर्व फार्मूला मान लिया गया है विराम। कोई भी दल इससे मुक्त नहीं है और न ही मीडिया का बड़ा वर्ग जो चुनावों तथा उसके बाद भी ऐसी ही बहसें चलाता है कि किस चुनाव क्षेत्र में कितने ब्राह्मण, कितने ओबीसी, कितने दलित, कितने अल्पसंख्यक हैं विराम। चुनाव विशेषज्ञ भी इसी बात पर अपने फैसले सुनाते हैं विराम। अगर ऐसे लोगों से कभी सवाल करो तो वे कहते हैं कि जाति देश की सच्चाई है विराम। इससे आंखें नहीं फेरी जा सकती विराम। सही बात है तो फिर इस बात पर भाषण देते हुए आंसू बहाने की क्या ज़रूरत है पैरा। जब जाति का झुनझुना बजाने से ही सारी सफलता मिलती है तो इसके होने से इतना दुख मनाना कोरा नाटक ही है विराम। अक्सर अपराध बढ़ने पर तो चिंता व्यक्त की जाती है, लेकिन जैसे ही कोई अपराधी अपने दल में आता है उसका स्वागत फूलमाला पहनाकर किया जाता है विराम। यही कारण है कि अपराधी बड़े-बड़े अपराध करके आतंक फैलाते हैं, दहशत का पर्याय बनते हैं और एक दिन उसी संसद में जा बैठते हैं जो अपराधों के खिलाफ कानून बनाती है विराम। क्या इसी तरह से अपराध को ख़त्म किया जा सकता है? सच तो यह है कि अधिकांश दल अपराधों के सहारे ही चुनाव जीतते हैं विराम। वरना ऐसा क्यों है कि अपराध कम करने की जितनी बातें की जाती हैं, अपराध उतने ही बढ़ते जा रहे हैं विराम। जाति तोड़ने और उसे मिटाने के लिए जितने विचार व्यक्त किए जाते हैं, जाति की समस्या उतनी ही बढ़ती जाती है विराम। अपराधियों को जाति के आधार पर निरपराध सिद्ध करना और किसी के सरनेम मात्र को देखकर ही उसे किसी समुदाय का विरोधी साबित कर देना, आखिर न्याय की यह कैसी परिभाषा इन दिनों बन चली है विराम। इन दिनों ये बातें तक की जाती हैं कि जब तक अपनी जाति का थानेदार न हो वह अपराध को दर्ज नहीं करता विराम। जब तक अपनी जाति का जज न हो वह सही न्याय नहीं दे सकता विराम। अब बस यही बात सुननी है और शेष रह गई है कि अपनी ही जाति धर्म का डॉक्टर ही उस जाति धर्म के मरीजों का सही इलाज कर सकता है, वरना तो वह जाति की दुश्मनी निकालकर किसी मरीज को जान से मार देगा विराम पैरा।
मीडिया ट्रायल के इस दौर में यह भी हो सकता है कि किसी भी जांच परख से पहले एंकर इतना हल्ला मचाते हैं कि तमाम जांच एजेंसियां, न्यायालय और यहां तक कि महिला आयोग भी उससे प्रभावित हुए हैं। विराम। महिला आयोग, सरकारें भी उन्हीं मामलों का संज्ञान लेती देखी जाती हैं जिनका शोर मीडिया में मचता है, वरना तो किसी भी अपराध को रोज की आम बात मानकर भुला दिया जाता है। विराम। यह एक नया नॉर्मल बन चुका है कि जिसकी जितनी तेज आवाज़ हो, धरना प्रदर्शन तथा आग लगाने की ताकत हो, बस उसी मामले पर ध्यान दिया जाए, बाकी सबको भुला दिया जाए। विराम। तमाम तरह के विमर्शों ने इसे और बढ़ाया है। विराम। जब न्याय मिले तो चुप्पी साध ली जाए और यदि फैसला मनमाफिक न हो तो यह कहा जाए कि इसलिए न्याय नहीं मिला कि अदालतों में जाति धर्म देखकर न्याय दिया जाता है। विराम। क्या वाकई यही लोकतंत्र है जहां जांच से पहले ही न्याय कर दिया जाए, जो आरोपित है उसे अपराधी बताकर सरेआम फांसी देने की मांग की जाए। विराम। सोशल मीडिया ने इस तरह की प्रवृत्ति को और बढ़ाया है क्योंकि उसे करना तो कुछ है नहीं, सिर्फ अपनी राय देनी है और उस राय को सौ फीसद सही बताना है। विराम। किसी असहमति की कोई गुंजाइश नहीं। विराम। इस तरह से न्याय होने लगे तो शायद कोई नहीं बचेगा। विराम। कोई भी किसी का नाम लगा देगा और उसे अपराधी मान लिया जाएगा और बिना किसी पुलिस जांच और अदालत के लोग ही उसका फैसला करने लगेंगे। विराम। एक तरह से मॉब लिंचिंग सरीखी मांग जब बुद्धिजीवी भी करने लगे तो आश्चर्य होता है। विराम। सोचे कि आज भी कितनी महिलाओं को डायन चुड़ैल कहने भर से मौत के घाट उता उतार दिया जाता है। विराम। किसी के चरित्र पर उंगली उठाकर अपनी पसंद से शादी या प्रेम करने पर मौत मिलती है। विराम। पैरा। आखिर लोगों में इतना धैर्य क्यों नहीं कि किसी को अपराधी बताने से पहले पूरी जांच परख कर ली जाए। कोई कह सकता है कि कानून तो न्याय देता नहीं, देता भी है तो देर से विराम। तब उसका क्या लाभ? फिर उस न्याय पर और प्रश्न खड़े किए जाते हैं विराम। ऐसे में ज़रूरत इस बात की है कि हम ही नहीं, सरकारें इस बात को तय करें कि पीड़ित को जल्द से जल्द न्याय मिले विराम, न कि लोग एंकरों की बात सुनकर सड़क पर उतरकर न्याय करने लगे विराम। इससे एक गलत परंपरा शुरू होगी जो देश, समाज और लोकतंत्र के लिए घातक साबित होगी विराम। धन्यवाद साथियों।